हेलो दोस्तों, I am Krishna. आज मैं आया हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक है Turbocharger. आज हम Turbocharger के विषय में जाने हैं, जानेंगे। K.K Study में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को पूरा अवश्य देखें। तो आज हम Turbocharger के विषय में जानेंगे। Turbocharger ki defination, this type material, parts name, construction and इसकी working. और ये भी जानेंगे कि इसमें जो choke हम लगाते हैं bike में वो कैसे work karta है, Throttle valve kaise work karta है। अब हम बात करते हैं दोस्तों Turbocharger के defination के विषय में। Turbocharger का मुख्य काम जो होता है पेट्रोल इंजन में एयर एंड ऑयल के मिश्रण को तैयार करना होता है। Turbocharger पेट्रोल इंजन में एयर और ऑयल के मिश्रण को सही रेशियो और सही क्वांटिटी में तैयार करता है। इंजन के स्पीड के अनुसार जब इंजन की स्पीड बढ़ती है तो एयर और ऑयल का मिश्रण ज़्यादा मात्रा में बनता है, और जब इंजन की स्पीड कम होती है या घटती है तो एयर और ऑयल का मिश्रण कम मात्रा में बनता है। तो दोस्तों अब हम थोड़ा Turbocharger के डायग्राम के विषय में जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप डायग्राम में देख रहे हैं, ये Turbocharger का डायग्राम दर्शाया हुआ है। दोस्तों Turbocharger में दो व्हील होती है, एक कंप्रेसर व्हील और एक टरबाइन व्हील। जिस साइड टरबाइन व्हील लगी हुई होती है उस साइड उसमें दो पोर्ट्स होते हैं, एक exhaust outlet port and exhaust inlet port. Exhaust के आउटलेट पोर्ट से इंजन की जो भी वेस्टेज गैसेस होती हैं वह कैटलिस्ट कन्वर्टर के माध्यम से इस एग्जॉस्ट के आउटलेट पोर्ट से बाहर निकल जाती हैं। टरबाइन साइड में जो एग्जॉस्ट का आउटलेट पोर्ट होता है वह कैटलिस्ट कन्वर्टर से कनेक्टेड होता है, जिससे इंजन की जो वेस्टेज गैसेज होती हैं वह टरबाइन के एग्जॉस्ट के आउटलेट पोर्ट्स के माध्यम से बाहर निकल जाती हैं। टरबाइन का जो एग्जॉस्ट इनलेट पोर्शन होता है, इनलेट सिरा होता है, एग्जॉस्ट इनलेट सिरा, वह एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड की सहायता से सिलेंडर के एग्जॉस्ट पोर्ट से कनेक्टेड होता है। दोस्तों जब इंजन में four stroke साइकिल होती है तो पावर के बाद जो हमारी एग्जॉस्ट गैसेस होती है वह एग्जॉस्ट गैसेस एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड की सहायता से टरबाइन के एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट से प्रवेश करती हैं। जैसे ही ये एग्जॉस्ट गैसेस टरबाइन के एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट्स में प्रवेश करती हैं तो ये टरबाइन की जो व्हील होती है, ब्लेड होती है, वह घूमने लगती है। टरबाइन के घूमने से कंप्रेसर भी घूमने लगता है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, टरबाइन और कंप्रेसर एक ही शाफ्ट से कनेक्टेड होते हैं।
इसीलिए जैसे ही एग्जॉस्ट गैसेस टरबाइन में प्रवेश करती हैं तो टरबाइन के घूमने से हमारा कंप्रेसर भी घूमने लगता है और जो कंप्रेसर होता है एग्जॉस्ट गैसेस को कंप्रेस्ड करता है। इस कंप्रेस्ड एयर को ठंडा करने के लिए हम इसे इंटरकूलर में भेजते हैं, जहां एग्जॉस्ट गैसेस या एयर ठंडी होती है। दोस्तों, एयर को ठंडा इसलिए किया जाता है क्योंकि गर्म गैस का जो गर्म एयर होती है उसकी डेंसिटी कम होती है, हल्की होती है, जिसकी वजह से ये सिलेंडर में कम मात्रा में जा पाती है और ठंडी गैसेस का जो डेंसिटी होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। इसका डेंसिटी ज़्यादा होने से इस सिलेंडर में ज़्यादा जा पाती है और हमें ज़्यादा मात्रा में पावर मिल पाती है। इस कंप्रेस्ड ठंडी एयर को हम कंबशन चैम्बर में भेजते हैं। कंबशन चैम्बर में एयर को कंप्रेस्ड किया जाता है और जब एयर अच्छी तरह से कंप्रेस्ड हो जाती है तो Diesel engine में फ्यूल इंजेक्टर के माध्यम से डीजल का स्प्रे किया जाता है। डीजल का स्प्रे करने से जो कंप्रेस्ड एयर होती है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है। जैसे ही उसमें स्प्रे किया जाता है डीजल का, वैसे ही फ्यूल बर्न हो जाता है और पावर जनरेट होती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, Turbocharger किस मटेरियल का बना होता है। Turbocharger कास्ट आयरन का बना होता है और Turbocharger का जो turbine wheel and compression wheel होती हैं वह क्रोमियम निकल एंड स्टील की बनी होती हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों Turbocharger के पार्ट के विषय में। Turbocharger में कौन-कौन से पार्ट लगे होते हैं। फर्स्ट होता है compressor, turbine, compressor housing, turbine housing, needle ring, throttle valve, compressor blade and turbine blade. इसे हम टरबाइन व्हील या कंप्रेशन व्हील भी बोलते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों Turbocharger के construction के विषय में। Turbocharger का जो ऊपरी सिरा होता है वह कास्ट आयरन का बना होता है और जो Turbocharger में टरबाइन एंड कंप्रेसर होता है वह निकिल क्रोमियम स्टील का बना होता है। Turbocharger कंप्रेसर और टरबाइन से मिलकर बना होता है। कंप्रेसर और टरबाइन एक ही शाफ्ट से जुड़े होते हैं। Turbocharger में एयर के इन एंड आउट के लिए इनलेट और एग्जॉस्ट पोर्ट भी दिए रहते हैं। सर्वप्रथम एग्जॉस्ट गैसेस टरबाइन के एग्जॉस्ट इन पोर्ट से अंदर जाती है, जिसे टरबाइन का एग्जॉस्ट इनलेट कहते हैं, और जो वेस्टेज गैसेज होती हैं वह एग्जॉस्ट के आउटलेट पोर्ट से एटमॉस्फेयर में कैटलिस्ट कन्वर्टर के माध्यम से डिस्चार्ज हो जाती हैं, उसे टरबाइन का एग्जॉस्ट आउटलेट कहते हैं। कंप्रेसर के आउटलेट पोर्ट से कंप्रेस्ड एयर को एयर कूलर से होते हुए इंटेक मैनिफोल्ड में भेजा जाता है। अब हम दोस्तों Turbocharger के working के विषय में बात करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप वीडियो में Turbocharger का working डायग्राम देख रहे हैं। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इसकी working. Turbocharger petrol engine में ऑयल एंड एयर का मिश्रण सिलेंडर में हाई प्रेशर और हाई डेंसिटी के साथ भेजता है, किंतु Diesel engine में केवल एयर को हाई प्रेशर के साथ एवं हाई डेंसिटी के साथ सिलेंडर के कंबशन चैम्बर में भेजता है। दोस्तों, Turbocharger का जो मुख्य काम होता है वह एयर को हाई प्रेशर के साथ इंजन में भेजना होता है, किंतु उससे पहले थोड़ा हम कुछ और भी जान लेते हैं Turbocharger के विषय में। सर्वप्रथम Turbocharger एटमॉस्फेयर से एयर को सक करता है, अर्थात खींचता है। Turbocharger का जो फ्लोटिंग चैम्बर होता है उसमें एक पाइप की सहायता से वह पेट्रोल टैंक से जुड़ा होता है, जिससे फ्लोटिंग चैम्बर में पेट्रोल जमा होता है। फ्लोटिंग चैम्बर में नीडल वाल्व लगा होता है, जो यह नीडल वाल्व फ्लोटिंग चैम्बर में एक्स्ट्रा फ्यूल सप्लाई को रोकता है। Turbocharger का मुख्य काम होता है कि जो एग्जॉस्ट स्ट्रोक के समय एग्जॉस्ट वाल्व से जो गैसेस निकलती हैं उसे यूज़ में लाना। जैसा कि दोस्तों हम Turbocharger की working डायग्राम के माध्यम से पहले भी समझ चुके हैं, लेकिन अब इसे हम थोड़ा रिटन फॉर्म में और अच्छे से समझ लेते हैं। Turbocharger का जो एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट होता है वह सिलेंडर के एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से जुड़ा होता है। एग्जॉस्ट स्ट्रोक के समय सिलेंडर का आउटलेट वाल्व खुलता है। जो एग्जॉस्ट गैसेस होती हैं वह एग्जॉस्ट के मैनिफोल्ड की सहायता से Turbocharger के एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट से गैसेस Turbocharger में प्रवेश करती हैं। Turbocharger के एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट में टरबाइन लगी होती है। जैसे ही ये गर्म गैसेस Turbocharger में प्रवेश करती हैं तो टरबाइन घूमने लगती है। टरबाइन के घूमने से कंप्रेसर भी घूमने लगता है। क्योंकि टरबाइन और कंप्रेसर एक ही शाफ्ट से जुड़े होते हैं, इसलिए कंप्रेसर के घूमने से एग्जॉस्ट गैसेस कंप्रेस्ड होती हैं। इस कंप्रेस्ड एयर को ठंडा करने के लिए एयर कूलर में भेजा जाता है, जिससे गर्म एयर ठंडी हो जाती है। इस ठंडी कंप्रेस्ड एयर को इंटेक मैनिफोल्ड की सहायता से सिलेंडर के कंबस्चन चैम्बर में भेजा जाता है, जिससे कंप्रेशन स्ट्रोक में एयर कंप्रेस्ड होता है और एयर में हीट एनर्जी जनरेट होती है।
एयर के एक लिमिट तक कंप्रेस्ड होने के बाद Diesel engine में फ्यूल इंजेक्टर की सहायता से कंबस्चन चैम्बर में डीजल का स्प्रे किया जाता है, जिससे फ्यूल का दहन होता है और पावर जनरेट होती है, जिससे इंजन चलने लगता है और यह साइकिल बार-बार रिपीट होती है और इंजन को पावर मिलता रहता है। जो वेस्टेज धुआं होता है वह टरबाइन के एग्जॉस्ट डिस्चार्ज पोर्ट से कैटलिस्ट कन्वर्टर के माध्यम से एटमॉस्फेयर में बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों, कैसी रही Turbocharger की working? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों, bike me choke का क्या काम होता है। कार्बोरेटर में फिल्टर साइड एक चोक पत्ती लगी होती है। इस चोक पत्ती का काम होता है एयर को कार्बोरेटर में भेजना। जब सर्दियों में बाइक स्टार्ट नहीं होती है तो हम चोक लगाते हैं और बाइक स्टार्ट हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम चोक लगाते हैं bike में तो जो हवा होती है वह कार्बोरेटर में नहीं जा पाती और बाइक स्टार्ट हो जाती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों Throttle valve का work. Engine में Throttle valve का क्या work होता है। कार्बोरेटर के एक साइड में Throttle valve लगा होता है जिसे हम रेस बोलते हैं। यही Throttle valve बताता है कि इंजन के अंदर एयर और पेट्रोल के मिक्सचर को कितना भेजना है। हमें जितने स्पीड की आवश्यकता होती है उस हिसाब से Throttle valve पेट्रोल और हवा को इंजन में भेजता है। नेक्स्ट है अपना नीडल वाल्व का work. कार्बोरेटर के बीच में फ्लोटिंग चैम्बर होता है जिसमें एक पाइप होता है जो पेट्रोल टैंक से जुड़ा होता है और यह फ्लोटिंग चैम्बर में पेट्रोल जमा रहता है। फ्लोटिंग चैम्बर में एक नीडल लगी होती है जो फ्लोटिंग चैम्बर के भरते ही पेट्रोल को रोक देती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे और नई वीडियो के लिए। बने रहिए हमारे चैनल में।